Dear student, once again I welcome you in this Sachchidanand learning channel. Student, आप ये देख पा रहे हैं annual examination 2021, ये English Class 11 का ये पेपर है। यह पेपर स्टूडेंट तीन सेक्शनों में बटा है, section A, section B, section C. Section A ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिया है, ट्वेंटी बीस है, और इसी प्रकार सेक्शन बी शॉर्ट क्वेश्चन है, सेक्शन सी भी शॉर्ट क्वेश्चन है। सेक्शन बी में शॉर्ट क्वेश्चन दिए गए हैं जिसमें आपका प्रोज, पोएट्री, शॉर्ट स्टोरी और ग्रामर से है। इसी प्रकार सेक्शन सी में भी शॉर्ट क्वेश्चन दिए गए हैं, इसमें भी प्रोज, पोएट्री और ग्रामर से है। तो इस वीडियो में हम लोग, अ, ये जो 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है इसको चेक करेंगे। स्टूडेंट अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग ये पेपर, अ, छप रहे हैं स्टूडेंटों के लिए, और यह पेपर यूपी बोर्ड जो सिलेबस अवेलेबल कराया था Class 11 के लिए उससे हट करके है सीबीएसई पैटर्न पर। तो एक बार देख लें ये पेपर, ये सेक्शन ए है और इसमें आपका प्रोज, पोइट्री, सप्लीमेंट्री और ग्रामर के भी क्वेश्चन मिलेंगे। प्रोज, पोइट्री, सप्लीमेंट्री और ग्रामर के भी इस ऑब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन में एमसीक्यूज में दिया गया है इसमें, इस पेपर में, जो कि यहाँ पर भी है देखें 1 से 20 तक ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इसमें ग्रामर भी समाहित है। और यहाँ से सेक्शन बी शुरू है। सेक्शन बी में ये जो शॉर्ट क्वेश्चन है ये प्रोज, पोइट्री, सप्लीमेंट्री और इसमें भी ग्रामर दिया गया है। तो पेपर पैटर्न स्टूडेंट जो भी रहे, आप, आप अपने बुक को पढ़ते रहें, जिस भी पैटर्न पर, चाहे ऑब्जेक्टिव दे, चाहे जो भी शॉर्ट क्वेश्चन दे या लॉन्ग क्वेश्चन दे, जैसे भी दे, आप निश्चित तौर पर कर पाएंगे, बशर्ते आप हर पाठों को अच्छे से पढ़ें। ये सेक्शन सी है। तो स्टूडेंट हमारे इस चैनल में English Class 11 का प्रोज, पोइट्री, शॉर्ट स्टोरी और पूरा ग्रामर कवर किया गया है। वहाँ से आप हर वीडियो को देखें और एग्जाम की तैयारी करते रहें। तो यहाँ पर देखें जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, एमसीक्यूज पहला दिया है, who is the author of the portrait of a lady. देखें पहला ही चैप्टर आपका दिया है portrait of a lady chapter के जो ऑथर हैं वो कौन बताए गए हैं, वो खुशवंत सिंह हैं। ठीक है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है इस पेपर में आया हुआ। दूसरा क्वेश्चन देखें, what was the name of the ship of the author we are not afraid to die if we can all be together together. तो उस शिप का क्या नाम था इस चैप्टर में, we are not afraid to die. तो ये अलग-अलग चार विकल्प हैं, तो उसमें आप लोगों को पढ़ाया गया कि वे वाकर था। ठीक है, वे वाकर। ये पूरा चैप्टर हमने कवर करवा रखा है। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा जो प्लेलिस्ट का लिंक है Class 11 का, वहाँ से आप देख सकते हैं हर चैप्टरों को और हर पाठों के क्वेश्चन आंसर को, लॉन्ग क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन और एमसीक्यूज। देखें तीसरा क्वेश्चन है, when did Toot die, Toot कब मरा था। तो हमने बता रखा है कि टूट जो है किशोरावस्था में मरा था, when he was teenager, teenager माने किशोरावस्था में। पहला विकल्प सही है। आगे देखें, what was the concept of Sansui represent. तो संसुई क्या चीज़, माने संसुई में क्या विचार दिया गया है, इससे क्या संदर्भित है? तो imaginary place, worship, mountain water, none of the above. तो उसमें बताया गया है आपको कि जो संसुई है वो माउंटेन वाटर से संबंधित है। माउंटेन यानी कि ये हाईएस्ट आकाश की तरफ पहुंचता है, वाटर जो कि धरातल पर पड़ा हुआ शांति का प्रतीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखा, what was the issues raised by author of the chapters the ailing planet the green moment's role. तो उसका क्या इशूज था? मेन इशू वही था कि deteriorating health of the earth, माने धरती के स्वास्थ्य जो है वो बिगड़ता जा रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें, Murad was considered as the natural descendant of his. तो वो जो मुराद था किस वंशज से संबंधित था? वो अपने अंकल के वंशज से संबंधित था, उसके चाचा थे खुसरो। क्वेश्चन नंबर सेवन है, what was the address the that the author's mothers asked to, to her to remember in the address. तो एड्रेस चैप्टर में जो आथर की मदर है कौन से पते को याद करने की बात की है? तो आप जब एड्रेस वाला चैप्टर पढ़े होंगे तो उसमें बताया गया होगा कि नंबर 46 मार्कोनी स्ट्रीट, ए डी वाला विकल्प सही है। Question number eight, what is the name of the narrator's village in Ranga's marriage. Ranga marriage में उस विलेज का क्या नाम था नरेटर के? तो होसाली। क्वेश्चन नंबर नाइन है, it is almost only class where I am not wasting my time, which class is Albert talking about here. तो टॉकिंग किस कक्षा की बात कर रहा है? तो उसमें आपको रिचर्ड जो थे वो मैथमेटिक वाले कक्षा की बात किया जा रहा है। मैथमेटिक क्लास में वो उबता नहीं था, जबकि हिस्ट्री से उब जाता था। क्वेश्चन नंबर टेन है, what does the play Mother's Day talk about. तो मदर्स डे जो नाटक है वो किस संदर्भ में है? तो status of the mothers in the family, परिवार में मदर की जो स्थिति है उस पर जिक्र किया गया है। क्वेश्चन नंबर अलेवन देखें, हु इज द पोएट या oblique poetess of the poem of photograph. Photograph के पोएटिस कौन है? देखिए शर्ली टूसन है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, when did death like tree become alive in the poem the laburnum top. जो लेबर्नम टॉप पोएम है, पोएम है वो जो ट्री है कब सजीव हो उठता है? तो आपको पता ही होगा जब वो गोल्ड फिंच पक्षी आती है एक बार पुनः से वो एलिव हो उठता है, सजीव हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, the poem the voice of the rain is conversation between, किसके किसके बीच वार्ता हो रही है? पोएट और रेन के बीच। ये विकल्प सही है। अगला है, after what age did the poet realise that he had lost his childhood. कब बाल्यावस्था खो दिया था, उस वक्त उम्र की जिक्र करा है, तो इलेवन उसमें जिक्र किया गया है। Name the figure of the speech which used in the following sentence. कौन से फिगर ऑफ स्पीच का प्रयोग किया गया है ये पता करना है। तो I wandered lonely as a cloud, तो यहाँ पर देख रहे हैं ना एज, लाइक ये सब या सो, ऐसा प्रयोग हो तो आप समझिए उस सिमिली है। तो हमने ये जो आपका फिगर ऑफ स्पीच है ये बता चुका हूँ, सातों हमारे चैनल पर अपलोड है, जाकर के चेक कर सकते हैं।
आगे देखें क्वेश्चन नंबर 16, एक ग्रामर से दे रखे हैं, साइनोनिम ऑफ ब्यूटीफुल। ब्यूटीफुल का साइनोनिम क्या होगा? पर्यायवाची शब्द प्रेटी, प्रेटी मीन सुंदर होता है, ठीक है। साइनोनिम ही हमने कवर किया है, साइनोनिम और एंटोनिम वन वर्ड ये कवर हो चुका है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा है, देख सकते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर 17, antonym of the top. Top का एंटोनिम पूछ रहा है, विलोम शब्द, टॉप माने ऊपर होता है, बॉटम माने नीचे या पेंदी में। अगला है give one word substitution, one word of the following, the life history of a man written by himself. तो एक व्यक्ति का जो इतिहास है स्वयं के द्वारा यदि लिखा जाए तो उसको बोलते हैं ऑटोबायोग्राफी, माने आत्मकथा, करेक्ट। क्वेश्चन नंबर 19 है, what is the meaning, what is the meaning of the idiom all in all. All in all का होता है होल सोल, सर्वे सर्वा, होल सेल, करेक्ट। आगे देखें, fill in the blanks with the suitable alternative word. तो इसमें क्या होगा, the dash of a son Hindu family is great event, ठीक है, तो बर्थ, ठीक है, पुत्र का जो जन्म होता है हिंदू परिवार में बहुत बड़ी इवेंट मानी जाती है, तो इसमें बर्थ होगा, करेक्ट। तो ये क्वेश्चन है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन स्टूडेंट। अगले चैप्टर में, अगले वीडियो में हम लोग सेक्शन बी और सेक्शन सी अवलोकन करेंगे। सो थैंक यू।